आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं, नाइथ क्लास से हमारा चैप्टर है The Snake and The Mirror, साप और मिरर या सीसा आप कह सकते हैं, वाईकों महमद बशीर ने ये चैप्टर लिखा है, ये स्टोरी एक हॉम्योपैथ डॉक्टर की है, हॉम्योपैथ डॉक्टर बार बार बतलान हैं, इलाज करते हैं, उसको हॉम्योपैथ कहते हैं, अब ये जो हमारा चैप्टर है, ये वाईकों महमद बशीर ने लिखा है, ये कहानी वाईकों महमद बशीर ने लिखी है, वाईकों महमद बशीर इंडियन इंडियन इंडिपेंडेंडेंस के एक्टिविस्ट थे और व हम अपनी story की तरफ रुख करते हैं जैसा कि हम अभी बतला चुके हैं कि ये एक homeopath doctor की कहानी है A doctor tells this story to some of his friends ये जो homeopath doctor है ये कहानी अपने कुछ दोस्तों को सुनाते हैं He was a homeopath, गरेलू चिकिटसा पद्दती से इलाज करने वाला ये doctor था He lived in a small room ये एक छोटे से कमरे में doctor रहता था कमरे की कुछ खास बाते हैं आपको बतला रहे हैं आप note down कर लेंगे It was a small room, छोटा सा कमरा था It was a rented room, किराय का कमरा था The room was not electrified और कमरे में बिजली की कोई विवस्था नहीं थी बिजली के connection, बिजली की fitting नहीं थी And the room had two windows, कमरे में दो खिड़कियां थी It was an outer room और ये बाहरी तरफ बना हुआ कमरा था It had gabbled roof दोहरी धलान वाली इस कमरे की चट थी और चट की खास बात क्या थी That it was made of tiles and was spotted on a beam over the walls और ये जो चट थी ये दिवारों के सहरे भी और एक बीम के सहरे और दिवार जो है इस छट को स्पोर्ट किये हुए थे सहरा दिये हुए थे tiles की बनी हुए ये छट थी इसको gabbled roof बोला गया है और the rats kept on moving here and there और वहाँ रूम में जो rats हैं, चुए हैं वो इदर उदर भागते, दोडते, रहते थे डोक्टर के बारे में आपको बतलाएं the doctor had just started his medical practice so his earnings were not so much डोक्टर ने अभी-अभी अपना जो चिकिच्चा का काम है, अपने डोक्टरी का जो प्रोफेशन है, व्यवसाय है अभी-अभी शुरू किया था so doctor की जो earnings है, कमाई है वो ज़्यादा नहीं थी he had only 60 rupees in his suitcase डोक्टर के पास केवल 60 रुपे थे वो डोक्टर ने अपनी suitcase में रख रखे थे and he had some shirts, दोटीज and a single black coat डोक्टर के पास कुछ कमीज थी, दोटीज थी और एक coat था, जो काले रंग का था केवल एक coat था, जिसका रंग काला था a single black coat कहानी आगे बढ़ती है one summer night एक रात की बात है, गर्मियों की ये रात थी the doctor had his meal at a restaurant, डोक्टर ने एक restaurant में अपना खाना खाया and came back to his room at 10 o'clock 10 बजे रात के अपने कमरे में doctor वापिस आजाता है he took off his clothes, गर्मियों की रात थी, so doctor ने अपने जो कपने हैं वो उतार दिये and opened the windows, और doctor ने खिड कियां अपने कमरे की खौल दी, he lay down but couldn't sleep, सोने के लिए वो लेट जाता है सो नहीं पाया, क्योंकि it was very hot, बहुत ज़्यादा गर्मी थी, so he went out to the veranda for a little air, ताकि थोड़ी बहुत हवा मिल सके, इसलिए doctor ब्रामदे में, उस कमरे के बाहर जो ब्रामदा था वहाँ पर doctor बाहर निकल आता है, but he got no air outside also, बाहर भी doctor को कोई हवा नहीं मिलती है, so he came back, इसलिए वह doctor जो है, वापिस दुबारा से अपने कमरे में आ जाते हैं कमरे में आने के बाद doctor ने क्या किया he sat down on the chair, he took a book and started reading in the light of kerosene oil lamp या kerosene lamp, doctor एक chair के उपर आकर बैट जाते हैं, एक किताब उढ़ाते हैं, और मिट्टी के तेल से जलने वाले एक lamp की रोशनी में, लाल टेन आप कह सकते हैं उस रोशनी में एक किताब को पढ़ने की doctor कोशिश करते हैं, किताब doctor पढ़ने लग जाते हैं, the doctor heard a sound from above अब छट की तरफ से doctor को एक आवाद सुनाई देती है, he kept looking at, doctor ने उस आवाद की रहते हैं, अब doctor ने क्या किया he made important decision doctor ने एक बहुत ही महतोपूर्ण निर्ने लिया, he decided to have thin mustache and shave daily doctor ने एक निर्ने लिया कि अब के बाद में to look smart, smart दिखने के लिए, पतली पतली में मूच रखूँगा और डेली में shave करूँगा he heard the same noise after some time, कुछ देर के बाद doctor को फिर वही आवाज जो पहले सुनी थी, वैसी ही आवाज सुनाई देती है but the doctor paid no heed to it doctor ने इस बात की तरफ, इस आवाज की तरफ फिर से कोई ध्यान नहीं दिया अब doctor ने क्या किया the doctor got up, lit a bidi and started pacing up and down the room doctor chair से खड़े होते हैं bidi सुलगाते हैं और अपने कमरे में इदर से उदर चक्कर लगाने लग जाते हैं he thought that he would marry a woman अब doctor ने फिर एक निरने लिया कि अब मैं शादी करूँगा शादी किस से करूँगा? एक women से एक औरत से मैं शादी करूँगा और वो जो women है उसकी खास बात बड़ा important एक question रहता है आप note down कर लेंगे कि कैसी ओरत से doctor शादी करना चाहता था that woman should be very fat वो जो महिला है जिससे doctor शादी करना चाहता है वो बहुत मोटी होनी चाहिए मोटी होनी चाहिए क्यों? that she wouldn't be able to chase him she wouldn't be able to run after him or she wouldn't be able to catch him whenever or you can say if he ever made a silly mistake doctor कहता है कभी मुझसे कोई मुर्खतापूर्ण काम हो जाए कोई गलती हो जाए तो वो जो मोटी औरत है मोटी महिला है जो जिसको वो अपनी पत्नी बनाना चाहता है वो मोटी औरत फैट वुमेन मुझे पकड नहीं पाएगी यहाँ पर जो हमारे राइटर है वाईको महमद बशीर उन्होंने एक कंटेंट ओफ हुमर मजाक का एक अंच यहाँ पर डाला है वो जो औरत है उसकी और खास बात क्या होनी चाहिए she should have she should have a very good medical practice उस औरत की जो है बहुत अच्छी medical practice चलनी चाहिए she should be a doctor वो doctor होनी चाहिए and she should have plenty of money उसके पास बहुत सारे पैसे होने चाहिए साथ में good medical practice भी उस महिला की चलती हुई होनी चाहिए अभी इसके बाद जब डोक्टर इतना सब कुछ सोच रहा था suddenly a dull sound like a rubber tube falling on the ground तो the doctor heard that type of sound a dull sound तो doctor ने एक dull sound एक मंदी सी आवाज सुनी जैसे कोई rubber की tube उपर से नीचे जमीन पर गिर जाती है ऐसी आवाज doctor को सुनाई देती है उसके बाद क्या हुआ he saw that a fat snake had landed on his shoulder from the back of the chair chair के पिछले हिससे पे से चड़ के एक जो snake है साप है वो doctor के कंदे पर चड़ गया था उतर गया था he didn't move tremble or cry doctor है ना तो वो हिल पाया ना वो काप रहा था ना वो कापा और ना ही वो चिलाया doctor ने ऐसा कुछ भी नहीं किया because he was very much horrified क्योंकि जो doctor हो वो बहुत ज़्यादा डर गया था he was not in a condition to move to tremble or to cry ना वो हिलने की स्थीती में था ना कापने की ना चिलाने किसी भी स्थीती में doctor नहीं था the snake coiled around his left arm अब जो snake है वो doctor की left आप कहें ओले हाथ या बाई तरफ की जो बाजू है उसकी तरफ उसने कोईल बना ली उसकी तरफ डॉक्टर जो है जो snake है डॉक्टर की बाई तरफ की बाजू पे आप कहें कोईल बना लेता है लिपट जाता है जो साप है वो doctor की बाई तरफ की बाजू की तरफ कोईल बना लेता है बाई ओले हाथ की बाजू पे जो स्नेक है वो लिपट जाता है spread out its hood और अपना फन वो फैला लेता है फन की क्या बात है that the hood was 3 और 4 inches from his face साब का फन डॉक्टर के मुझ से चेहरे से केवल 3-4 इंच की दूरी पर ही था In great fear, the doctor held his breath अब डर के मारे doctor अपनी सांस रोक लेता है He was turned to stone, जैसे पत्थर हो जाता है इस तरीके से doctor जड़ बन जाता है, बिलकुल भी नहीं हिलता है but his mind was active, लेकिन doctor का जो mind है वो चुस्त था, वो active था The doctor felt pain as if a road of iron was crushing his arm Doctor जो है, उसको बड़ा दर्द हो रहा था ऐसा लग रहा था के जैसे कोई road of iron was crushing his arm के लोही की कोई छड़ है, जो उसकी बाजू को crush कर रही थी, जोर से दबा रही थी What medicine he should take? What medicine he should take if the snake bites him? अगर सांप उसे काट लेता है, डोक्टर सोचता है, तो कौन सी उसे medicine लेनी चाहिए but there was no medicine available there, वहाँ पर डोक्टर के पास कोई भी medicine नहीं थी so he considered himself the most foolish person, इसलिए डोक्टर अपने आपको सबसे मूर्ख वेक्ती कहकर बुलाता है, पुकारता है very soon the snake turned his head, बड़ी जल्दी सांप ने अपना जो head है, सिर है उसको turn किया, घुमाया, मोडा looked into the mirror, सांप ने अपने आपको mirror में सिसे में देखा and saw its reflections और अपनी reflections को अपनी चाया, अपनी परचाई को सांप ने सिसे में देखा perhaps अब डोक्टर को किसी भी चीज का अंदाजा नहीं था, केवल कुछ भी वो sure नहीं था कि ये सांप कर क्या रहा है so a word perhaps has been used, शायद, डोक्टर क्या केता है, हर चीज के उपर प्रेप्स डोक्टर बोलता है, thinking of growing a mustache डोक्टर सांप को देखकर कहता है के साइद ये सांप ये सोच रहा है के उसे मेरी तरह है जैसे मैं सोच रहा हूँ कि मुझे पतली-पतली मुच उगानी चाहिए, इसी तरीके से साइद सांप भी सोच रहा होगा सीसे मैं अपनी reflections को देखकर के उसे भी मुच रखनी चाहिए और using eye shadow, शायद ये सांप eye shadow use करने की भी सोच रहा होगा और wearing a vermilion spot on forehead या शायद ये माथे के उपर सिंदूर का टीका लगाने की सोच रहा होगा इडिज मेल और इडिज फिमेल ये मेल है और इडिज फिमेल या ये फिमेल है, ये नर है या मादा है तो डोक्टर इन सारी चीजों के बारे में preps word यूज़ करता है उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि सांप सीसे में क्या देख रहा था या वो मुच्छे उगाने की सोच रहा था या आई सेडो यूज़ करने की सोच रहा था या सिंदूर का टीका लगाने की सोच रहा था, ये मेल है या फिमेल है इस बारे में डॉक्टर कुछ भी जो है certainty के साथ में नहीं सोच पाया, वो preps या जो possibility या संभावना की बात होती है, वहीं तक वो सोचता रहा, शायद ये सांप ऐसा सोच रहा है, शायद सांप के मन में ऐसी बात आ रही है suddenly the snake uncoiled itself, फिर अचानक से सांप ने जो डॉक्टर की बाई तरफ की left arm की बाजू जो है, उस पर सांप ने जो कोईल बनाई हुई थी, जो पकड़ बनाई हुई थी, जो वहाँ पर लिप्टा हुआ था, उसको सांप ने उस कोईल को uncoil कर दिया, यानि के सांप ने अपनी को ढिला कर दिया, वहाँ उस बाजू पर से सांप उतर जाता है, and slithard आप कहें fell, यानि के fissal कर into his lap, और फिर डॉक्टर की गोद में उस सांप गिर जाता है, देंदसने क्रैप्ट ने टेबल, फिर ये सांप रहिंग कर टेबल पर पहुँच जाता है, and move towards the mirror for closer look, और फिर सांप आगे बढ़ कर mirror की तरफ चला जाता है, ऐसा लगता था कि ये सांप अपनी जो reflections हैं, उसकी closer look, यानि के mirror में और ज्यादा निकट से अपने आपको देखना चाहता था, अब क्या हुआ, at the time the doctor felt relaxed, अब doctor को राहत महसूस होती है, now his life was saved, अब उसका जो जीवन है वो kept on running, till he reached his friend's house, तो जो doctor है, वो उठता है अपनी पूरी ताकत से बाहर भागता है, दोडता है, जब तक दोडता रहता है, जब तक की वो अपने दोस्त के घर नहीं पहुँच जाता, अब क्या होता है, then the doctor smeared oil all over his body, he took bath and wore new clothes, he changed his clothes, doctor ने अपने पूरे शरीर के उपर तेल मालिश की, तेल लगाया, दोबारा से वो सनान करता है, नाता है, और कपडे बदल लेता है, नई कपडे या दूसरे कपडे पहन लेता है, अब बात आती है, next morning, the doctor came with his friend, and there were two, three other persons also, doctor, वो भी आप उसके doctor के friends कह सकते हैं, तो doctor, जो है, next morning, अपने रूम पर आता है, अपने फ्रेंड के साथ में, दो-तीन और लोग भी उसके साथ में थे, so he wanted to move from there, so he wanted to move his things, आप कह सकते हैं, from there, अब डूक्टर वहाँ नहीं रहना चाता था, अपने समान को वहाँ से समेटना चाता था, अपने समान को वहाँ से कहीं और ले जाना चाता था, but then he saw that the room had been, the room had been almost cleaned out by the thief, the room had been almost cleaned out by the thief, अब जो ये कमरा था, डूक्टर ने अपने कमरे को देखा, तो उसने देखा कि कोई रात को चोर आया होगा, क्योंकि जो रूम था, कमरा था, वो खुला रह गया था, डूक्टर ने देखा कि किसी चोर ने उस कमरे को पूरे तरीके से साफ कर दिया था, almost everything was cleaned out, लगबग हर एक चीज जो है, उसका सफाया किया जा चुका था, कोई भी चीज वहाँ पर available नहीं थी, only one thing was left and it was the doctor's dirty vest, केवल जो डूक्टर की, आप कहें, dirty vest या जो गंदी सी बन्यान थी, वो केवल वहाँ पर बची हुई थी, यह हमारी story थी, और यहाँ पर आकर हमारी जो यह story है, वो finish हो जाती है, खत्म हो जाती है, तो कई जगें आपने देखा होगा, के यह जो story है, that is full of humor, काफी मजाक से, काफी मजाक या जो incidents हैं, वो इस कहानी में आपने देखे होंगे, और आपको मजा आया होगा, students उमीद करते हैं, the snake and the mirror की यह जो story है, यह आपको अच्छे से समझ में आई होगी, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट स्टोरी के साथ, आपसे फिर होगी मुलाकात, thank you, have a nice day.